Hello everyone, electronics4u.com के DIY section में आपको स्वागत है ये वीडियो proof of concept है DIY project password based electrical appliance control का जो कि electronics4u.com पे publish हो चुका है शल ये देखते हैं ये काम कैसे करता है आप भी ये interesting project बना सकते हैं simple steps को follow करके जो कि electronics4u.com के ग्लॉग में दिये गए है जिसका link आपको इस वीडियो के description में मिलेगा आपका electrical appliance तभी on होगा जब कोई सही password डालेगा जैसे कि आप इस circuit को अपने main door की doorbell पे भी लगा सकते हैं अपने घर को और पर रदा सुरक्षित करने के लिए doorbell तभी बजेगी जब कोई सही password डालेगा इस project को बनाने के लिए जो components इस्तमाल हुए है वो है 74LS32 Quad2 Input OR Gate IC 74LS00 Quad2 Input NAND Gate IC 74LS04 Higgs Inverter NOT Gate IC and 74LS02 Quad2 Input NOT Gate IC password को set करने के लिए ULN2003 Relay Driver IC जो की ये बताएगा कि आपका circuit सही से काम कर रहा है एक 5V का Relay जो के electrical appliance को on करेगा जब कोई सही password भरेगा 8 on-off switches जो की password डालने के काम आएंगे और एक 60W 230V का AC bulb जो के electrical appliance की तरह काम करेगा इस prototype में हमने buzzer को electrical appliance की तरह दिखाया है चलिए इस project का demonstration देखते हैं हम यहाँ पे कोई भी switches इस्तमाल नहीं कर रहे हैं अपने prototype में हमने यहाँ पे एक correct quote को set करा है इस circuit में इन logic gate ICs की सहायता से अब क्यूंकिक्वे correct password इस circuit में पड़ा हुआ है तो जब हम इस circuit को on करेंगे तो buzzer बजने लगेगा अब अगर हम यहाँ से एक wire हटा दें तो password गलत हो जाएगा और buzzer अपने आप बंद हो जाएगा क्या आप अपना खुद का एक password based electrical appliance control system बनाना चाहते हैं तो क्लिक करें इस link पे जो आपको वीडियो के description में मिलेगा यहाँ जाकर के आप पूरे project को circuit diagram के साथ देख सकते हैं यदि पसंद आए तो like, share और subscribe करें हमारे चैनल को और ऐसे DIY proof of concept वीडियो के लिए, thank you